Hello guys, welcome to back my channel Jaya Assam vlog. तो दोस्तों घर में पहुंच गए हैं हम लोग और घर में आने के बाद थोड़ा बहुत video मैंने बना लिया हूँ, वो नेक्स्ट video में आपको मिल जाएगा। और अभी एक छोटा सा video बना रही हूँ आप लोगों से, क्योंकि आज मेरा तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। और देखिए यूट्यूब एक ऐसा चीज़ है जहाँ पे डेली video देना पड़ता है और मैं डेली video दे नहीं पाती हूँ क्योंकि कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम होती है, मतलब प्रॉब्लम रहती है, फिर भी मेहनत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप मेहनत अगर नहीं करेंगे दोस्तों तो रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। इसीलिए अभी मेरा सब्सक्राइबर भी बहुत कम है और क्या बोलते हैं, मेरा व्यूज़ भी बहुत ज़्यादा कम है, तो इसीलिए मुझे डेली video बनाते रहना है, हार नहीं मान मानना है। और मैं ये video इसीलिए बना रही हूँ, जब मैं घर में आई, घर में पहुँची तो ऐसे हम लोग बातें कर रहे थे मम्मा पापा से, तो <clears throat> मेरे मम्मी से मुझे एक बात पता चला, नाम नहीं लेना चाहती हूँ, नाम नहीं लेना चाहिए एक्चुअली, तो मैं आपको लोगों को बता देती हूँ। जो होते हैं ना सपोर्ट करने वाले ना, अनजान लोग होते हैं दोस्तों, जो सपोर्ट करते हैं वो बाहर से ही सपोर्ट करते हैं, और जो पहचान में होता है ना, अपना रिलेटिव होता है यार आसपास के होते हैं ना, वो लोग पता नहीं क्यों शायद जलते हैं। ये सिर्फ मेरे साथ ही होता है या आप लोगों के साथ भी होता है, आप लोग कमेंट में बताइएगा। मुझे आज ही मालूम पड़ा, मम्मी ने ऐसे ऐसे बोला, जो हमारी एक बहन गुजर गई, एक साल हो गया है, तो अभी देखो ये video बना रही है, मतलब हमारी मेरी मेरी बात जया video बना रही है, उनको थोड़ा सा भी गम नहीं है, अपना बहन एक गुजर गई है और video बना रही है, इतना अच्छा से डांस करती है, इतना अच्छे से आ, मतलब रोमांटिक रोमांटिक video बना रही है। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहती हूँ, अगर जो बहन मेरी गुजर गई है तो उसका शोक मैं क्या सालों भर करता रहूँ और मैं हमेशा रोता रहूँ, ये क्या नियम है? आप खुद ही बताइए। तो सबको भी जीना चाहिए, सबको खुशी रहना चाहिए और सभी लोग चाहते हैं अपना गम को भुला के कुछ अच्छा करो। गम तो मुझे भी बहुत ज़्यादा है, बहन की सिस्टर की याद आती है, बहुत ख़राब लगता है दोस्तों, लेकिन हमेशा मैं दुख में रह के मैं अपने बच्चों को, अपने परिवार को, हर चीज़ों को, मैं माहौल को क्यों ख़राब करूँ, मैं माहौल को दुखी क्यों करूँ, तो मुझे अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए मैं खुश खुश रहने के लिए दोस्तों मैं video बनाती हूँ। बच्चे लोग हैं, बच्चे लोग को भी खुश रखने के लिए मैं video बनाती हूँ, कभी कभी बच्चा लोगों का भी video बनाती हूँ। और सबसे बड़ी बात है यूट्यूब है दोस्तों, तो यूट्यूब में मेहनत भी करती हूँ। मेरा जितना नॉलेज है दोस्तों मैं जानती हूँ, क्योंकि मैं पहले भी ऐसे डाउट आइडिया किया हूँ दोस्तों, मैं पहले भी आसपास के लोग जो है ना लाइक भी नहीं करते और सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं, वो लोग सिर्फ देखते हैं सर्च करके जो क्या video डाला है। ये पता नहीं दोस्तों ये हमारे ही हमारे ही मतलब इधर में ऐसा होता है या आप लोगों के आसपास भी ऐसा होता है, शायद होते होंगे। बहुत लोग हैं, मैं video बनाती हूँ उन लोगों को अच्छा नहीं लगता है, तो मैं दूसरों के कारण से मैं दूसरों के कारण से मैं अपना पैरों में कुल्हाड़ी क्यों मारूँ? कोई दूसरा अगर मुझे कोई प्रॉब्लम हो, मुझे कोई मुसीबत हो, मैं दूसरों से अगर बोलूँ देखो भाई मुझे इतना पैसों की ज़रूरत है, तुम मुझे दोगे, कब कभी नहीं देगा। आज मेरा घर में खाना नहीं रहेगा, मेरे बच्चों को सामने वाला आके मेरे बच्चों को खाना नहीं खिलाएगा।
तो इसीलिए हम जैसे जी रहे हैं, जैसे कुछ कर रहे हैं, हम कर रहे हैं, तो इसमें दूसरों का इंटरफेयर करने का कोई ज़रूरत नहीं है ना। जो भी ऐसा बोला होगा ये video देखने से उनको समझ में तो आ ही जाएगा। मैं किसी का बुराई नहीं करती हूँ दोस्तों, किसी का भी नहीं करती हूँ। जो लोग अच्छे हैं वो भी अच्छे ही हैं, जो लोग मतलब बुरे हैं वो भी अच्छे ही हैं। तो इसीलिए किसी का अगर मैं कुछ नहीं करती हूँ तो मेरे विषय में इस तरह से बोलने का किसी का हक नहीं बनता है, क्योंकि मैं किसी के पास मांगने नहीं गई हूँ जो मुझे अभी ये दे दो ये दे दो। मेरे पास एक मोबाइल है, ये भी मोबाइल मैंने कर्जा लेके ही ख़रीदा है दोस्तों, लोन लेके ही मैंने मोबाइल को ख़रीदा है और यही लोन मेरा चुकता करने में मेरा साल भर लग गया है। और यही मोबाइल मैं इसीलिए लिया था ताकि मैं यूट्यूब video बना सकूं और मेरा पति मुझे सपोर्ट करते हैं, मेरा घर वाले मुझे सपोर्ट करते हैं, तो बाहर का लोग मुझे अनलाइक करे या सब्सक्राइब ना करे, मुझे जो भी करे उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। की কৈছে মা তোমার কত?
माने ए, कैसे एक साल हुआ उसका बहन गुजर गया, उसका कोई टेंशन नहीं है, कितना फ्री रहता है, कितना आशा से video बना रहा है, हमको अच्छा नहीं लगता है उसको, ऐसे ही बोला।
हम्म। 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 अच्छा नहीं लगता है। <laughs> तो अच्छा नहीं लगता तो अच्छी बात है, अच्छा ना लगे तो इसका मतलब वो हमारे video देखते हैं, मतलब लाइक नहीं करते हैं <laughs> और सब्सक्राइब भी नहीं किए हैं, नहीं किए हैं, मतलब सर्च करके हमारा video को देखते हैं और मतलब इस तरह से बोलते हैं। तो क्या कहना चाहेंगे मम्मी बताइए तो, मैं क्या गलत कर रही हूँ?
ना, तो ठीक ही जो कर रहा है अच्छा ही कर रहा है।
हम्म। किसी को बुरा भी लग सकता है मेरा ये video, लेकिन ये सच्चाई है। जो जानते हैं, जो पहचानते हैं, जो सच्चे दिल से प्यार करते हो तो सपोर्ट करेंगे, लेकिन जो सच्चे दिल से प्यार नहीं करते आसपास ऐसे ऐसे भी होता है, कोई दोस्त भी होता है, जलते हैं तो वो लोग सपोर्ट नहीं करते हैं। तो मुझे किसी से लेना देना नहीं है, कोई मुझे सपोर्ट करे या ना करे, मैं अपना मेहनत कर रही हूँ और मेरा मेहनत आज नहीं तो कल ज़रूर रंग लाएगी और मुझे यूट्यूब में आगे बढ़ने से कोई मुझे रोक भी नहीं पाएगा। तो दोस्तों मेरा video यहीं तक है। आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो नेक्स्ट मिलते हैं दोस्तों आपसे एक नए video के साथ में, और तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।